बारिश में अफनाती बरसाती नालों को पार करने के लिए डंडो का सहरा लेकर लोग अपनी जान जोखिन में डालते हुए एक जगे से दूसरी जगे जाते नजर आ रहे हैं क्योंकि जो सडक है वो पूरी तरीके से जलमगन होती नजर आ रही है रास्ते जो है वो बंध है ऐसे में एक लाठी की मदद से ये लोग पानी को पार करते हुए नजर आ रहे हैं इन्होंने जिस तरीके से डंडे के मदद से ही एक टेंप्रेरी पुल बनाया और उसी में बलते नजर आ रहे हैं तो पित्वरागर की तस्वीरें जहां पर हालात किस तरीके के हैं आप सिती देखकर अंदाजा लगा सकते हैं जो लोग फसे हैं किनारों पर वो आखिरकार मजबूर होकर अपनी जान जोखिम में डालकर यहां से निकलने की कोशिश करते नजर आ रह लोगों की घरों तक पानी पहुच गया और ऐसे में आने जाने में भी लोगों को किस तरीके से दिक्कत हो रही हैं तस्वीरें कुछ वही बया कर रही हैं लोग डंडो की सहायता से लाथी का एक पुल बनाते हुए नजर आते हैं और उसी पुल से निकलने की कोशिश भी कर लेकिन अगर कुछ चूख होती है तो इस बड़ा खत्रा हो सकता है लेकिन मजबूरी इन्हें इस तरीके का जोखे मुखाने के लिए मजबूर कर रही है पानी का बहाव कितना तेज है आप देख के महसूस कर पाएंगे लोग वहाँ पर फसे हैं काफी देड़ तक उन्होंने हालाख इंपजार किया लेकिन जब कोई रास्ता नहीं सूजा तो इन्होंने डंडो से ही पुल बनाया उसके बाद एक एक करके नदी पार करते हुए पश्यमंगाल के जलपाई गुडी में तिस्ता नदी उफान पर है नदी का पानी गावों में गुश चुका है जिससे लोगों के गावों को काफी परशानियों को सामना करना पड़ रहा है